आइए जानते हैं जो एसएससी के थ्रू वैकेंसीज निकली हुई हैं जीडी की, उसमें हम कैसे फॉर्म अप्लाई करेंगे, किस तरह से आपको आवेदन करना है, आइए इस वीडियो में देखते हैं। पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। गूगल में टाइप करेंगे एसएससी तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ देखेंगे लॉगिन वाला ऑप्शन मिलेगा आपको। यूजर नेम में आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भरना है। उसके बाद आपने जो अपना पासवर्ड बनाया था वो भरेंगे। कैप्चा कोड भरने के बाद लॉगिन पर क्लिक कर लेंगे। देखिए, अगर आप पहली बार अप्लाई कर रहे हैं एसएससी की वेबसाइट पर कोई भी फॉर्म, तो उसके लिए आपको सबसे पहले रजिस्टर करना होता है। अगर अभी तक आपने रजिस्टर नहीं किया हुआ है तो एसएससी की वेबसाइट पर सबसे पहले रजिस्टर कैसे करते हैं, इस पर ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है। उस वीडियो का लिंक हम इसके डिस्क्रिप्शन में दिए दे रहे हैं, वहां से जाकर देख लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, वही आपका यूजर नेम होगा और आपका एक पासवर्ड भी बन चुका होगा। वो यूजर नेम में रजिस्ट्रेशन नंबर भर के, पासवर्ड भर के और कैप्चा कोड भर के लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद इस पेज पर आ जाएंगे। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा constable GD in central armed police force, CAPFS, NIA, SSF और rifleman GD in Assam rifles examination 2024। यहाँ पर देख सकते हैं ये 24 नवंबर से स्टार्ट हो चुके थे इसके फॉर्म भरना, और यहाँ पर लास्ट डेट जो है थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2023 है। तो इससे पहले पहले आप फॉर्म भर लीजिएगा 31 दिसंबर की शाम 11 बजे से पहले। तो इसमें फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ अप्लाई बटन पर क्लिक करना है। इस तरह से नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपकी प्री फील्ड डिटेल्स यहाँ पर दिखेगी, क्योंकि आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर चुके होंगे तो यहाँ पर आपका पहले से भरा हुआ डाटा होगा, जैसे कि आपका नेम और आपके फादर का नेम। और नीचे स्क्रॉल करते हैं, मदर नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी एज, जेंडर, कैटेगरी, नेशनैलिटी यहाँ पर पहले से ही भरी होगी। और नीचे स्क्रॉल करेंगे, उसके बाद आपका mark of visual identification, class tenth का बोर्ड, रोल नंबर और क्लास टेंथ किस ईयर में किया है, ये सारी डिटेल आपकी रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो दी थी वो आपकी प्री फील्ड मिलेंगी। अब नीचे स्क्रॉल करेंगे, अब यहाँ से आपकी डिटेल भरना स्टार्ट होगी। पहले यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है 14.1 का, whether you are an ex serviceman, E S M और serving in the armed force, क्या पहले आपने कोई आर्मी वगैरह में कार्य किया था, जॉब की थी, तो यस करेंगे, अगर नहीं की थी तो नो कर देंगे। अगर आप एक्स सर्विसमैन थे आर्मी में तो यस करेंगे, अगर यस करते हैं तो यहाँ पर डिटेल ओपन हो जाएगी। डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या थी और डेट ऑफ डिस्चार्ज यानी रिटायरमेंट क्या थी वो भरनी पड़ेगी। अगर आपके केस में नहीं है तो सिंपली नो करिएगा, ये कॉलम ब्लॉक हो जाएंगे। और नीचे स्क्रॉल करते हैं, अब आपको यहाँ पर आ जाना है 15.1 वाले पॉइंट पर, वेदर सीकिंग एज रिलैक्सेशन, क्या आपको अपनी उम्र में छूट चाहिए। अगर आप ओवर एज हो चुके हैं तो आप उम्र में छूट ले सकते हैं, तो उसके लिए आपका सर्टिफिकेट बना होना चाहिए, क्योंकि जनरल कैटेगरी को एज में कोई भी रिलैक्सेशन नहीं दिया जाएगा। ओबीसी, एससी, एसटी इनको रिलैक्सेशन दिया जाता है, और जो आर्मी वाले पर्सन होते हैं उनको भी तो अगर ओवर एज हो चुके हैं, एज में रिलैक्सेशन चाहते हैं तो यहाँ येस पर क्लिक करेंगे। येस पर क्लिक करेंगे, वैसे यहाँ पर एज का कोड आ जाएगा, रिलैक्सेशन कोड, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखेंगे जो कैटेगरी आपने रजिस्ट्रेशन करते समय भरी होगी वो यहाँ पर शो करेगी। यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं ओबीसी होगी तो ओबीसी शो करेगी, एससी एसटी होगी तो वो भी शो करेगी। उसके बाद नेक्स्ट है 16.1, are you are national cadet corps, यानी एनसीसी ऐसे आप सर्टिफिकेट होल्डर हैं। अगर आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो आप येस करें, नहीं है तो नो कर दें। अगर आप येस करेंगे तो यहाँ पर आपको वो डिटेल देनी होगी, टाइप ऑफ एनसीसी सर्टिफिकेट, इस पर क्लिक करेंगे। ए ग्रेड का है, बी ग्रेड है, सी ग्रेड है, ओके। और उसके बाद verify type of NCC certificate, इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं फिर से वही ए ग्रेड या बी ग्रेड या सी ग्रेड, ओके। अगर एनसीसी सर्टिफिकेट नहीं है तो सिंपली नो कर दीजिएगा, ये कॉलम ब्लॉक हो जाएंगे। अब बात आती है एग्जामिनेशन सेंटर की, 17 पॉइंट है। एग्जामिनेशन सेंटर आपको खुद से चूज करना है, centre 1, centre 2 and centre 3। तो सेंटर 1 पर क्लिक करेंगे, आप अपनी मनपसंद का यहाँ से सेंटर क्लिक कर सकते हैं, जो भी आपको सेंटर रखना है। इसी तरह से जब सेंटर 1 आपका हो जाए उसके बाद यहाँ पर देखेंगे सेंटर 2 ऑप्शन खुल जाएगा। सेंटर 2 में आपको जो रखना है वो रख लीजिएगा। इस तरह से यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद और सेंटर 3 आपका जो रखना है वो रख लीजिएगा। उसके बाद अब बात आती है 18 पॉइंट में, medium for computer based examination and CB. ये आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, यानी ऑनलाइन टेस्ट रहने वाला है सेंटर पर। तो इस पर क्लिक करेंगे, आप किस लैंग्वेज में जो एग्जामिनेशन है देना चाहते हैं, तो हिंदी में या इंग्लिश में जो भी आपकी लैंग्वेज के अकॉर्डिंग है वो चूज कर लीजिएगा। फिर से वेरीफाई लैंग्वेज पर क्लिक करेंगे, जो आपने लैंग्वेज चूज की है फिर से आप वेरीफाई करने के तौर पर दोबारा इसे भर दीजिएगा। नेक्स्ट है स्टेट और यूटी ऑफ डोमिसाइल, आप किस राज्य के निवासी हैं, तो इस पर क्लिक करेंगे और नीचे स्क्रॉल करके देखेंगे या जो भी आपका राज्य हो इनमें से वो राज्य यहाँ पर भर लेंगे। उसका फिर से कंफर्म करने के लिए जो भी आपका राज्य है वो भर देंगे। अब नेक्स्ट आता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ डोमिसाइल। के बाद आप किस जनपद के निवासी हैं, किस डिस्ट्रिक्ट से रहने वाले हैं, तो इस पर क्लिक करेंगे, आपका जो भी जनपद है यहाँ से क्लिक करके चूज कर लीजिएगा। और उसके बाद फिर से वेरीफाइड डिस्ट्रिक्ट ऑफ डोमिसाइल, फिर से आप वही डिस्ट्रिक्ट भर दीजिए जिस डिस्ट्रिक्ट से आप हैं। उसके बाद आता है 21.1 का जो है, have you migrated from the state UT of your origin to another state. क्या अपने निवास स्थान की जो राज्य है उससे किसी दूसरे राज्य में आप माइग्रेट हुए गए हैं, तो आप येस करें, नहीं गए हैं तो सिंपली नो कर दें। यहाँ पर स्टेट और यूटी ऑफ ओरिजिन ये तब खुलता है जब आपने माइग्रेशन किया होता है, आप प्लान करते हैं दूसरे राज्य में जाते हैं तब, और अगर नहीं जाते हो यहाँ पर इस केस में ब्लॉक रहेंगे। और नीचे स्क्रॉल करना है 22 वाला कैंडिडेट बिलोंग्स टू द यहाँ पर मिलिट्री नक्सल अफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर नो नो ऑलरेडी रहेगा।
अब बात आती है preference of post for C A P F S या ऑर्गेनाइजेशन। ये कोड कैसे भरेंगे, यहाँ पर देखिए कॉलम दिया गया पोस्ट डिटेल्स, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे जो पोस्ट प्रेफरेंसेस के कोड हैं यहाँ पर ये A B C D E F H हैं, ठीक है। यहाँ पर जी नहीं दिया गया, यहाँ पर एच दिया गया। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग, प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग किस पोस्ट को पहले रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग पोस्ट का कोड इन बॉक्सेस में भरना होता है। जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए हम central industrial security force C I S F को पहले नंबर पे रखना चाहते हैं तो बी पहले आएगा, उसके बाद डी रखना चाहते हैं, ई रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर देखेंगे ये जो बॉक्सेस हैं तो जिस पोस्ट को आपने पहले रखना है तो बी या डी एफ जी इस तरह से सभी ये सेवन पोस्ट हैं उनको आप भर लीजिएगा उनके कोड। और verify preference of post form में फिर से वही वेरीफाई कर दीजिए जो आपने भरे हैं। अब उसके बाद नीचे आता है हाईएस्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, इस पर क्लिक करेंगे। आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, यहाँ पर एम बी ए है, एम सी ए है, एम एस सी है, यहाँ पर देख सकते हैं, या एम कॉम है, या एम ए है, सी ए है। नीचे स्क्रॉल करके आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन देख सकते हैं। यहाँ पर कॉमर्स है तो बी कॉम यहाँ पर कर देंगे, बी एस सी है तो बी एस सी कर देंगे, ऑनर्स बी एस सी है तो वो कर देंगे। ओके, उसके बाद detail of qualifying educational qualification, SSC GD में फॉर्म भरने के लिए क्या क्वालिफाइंग डिटेल चाहिए, कितनी आपकी क्वालिफिकेशन जो होनी चाहिए, इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें टेंथ पास तो आप होना चाहिए, तो आपकी टेंथ पास है या टेंथ के स्टैंडर्ड इक्विवेलेंट कोई अदर जो स्टैंडर्ड है आपका तो वो चूज करेंगे। अगर टेंथ पास है तो टेंथ स्टैंडर्ड पर क्लिक कर देंगे। ओके, उसके बाद अब बात आती है यहाँ पर देखेंगे स्टेटस पर क्लिक करेंगे, डिटेल देनी होगी, अब पास है या अपीयरिंग है, तो टेंथ में पास है तो पास पर क्लिक कर दीजिएगा। ईयर ऑफ पासिंग यहाँ पर जो आपने पहले से टेंथ की डिटेल भरी होगी रजिस्ट्रेशन करते वक्त वो ऑलरेडी आ जाएगी, स्टेट बोर्ड आ जाएगा, UP Board यहाँ पर, और बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद रोल नंबर भी आपका पहले से भरा हुआ आ जाएगा। यहाँ पर आपको परसेंटेज भरनी होती है कि आपने टेंथ की कितनी परसेंटेज पाई हुई है वो भरेंगे। अगर CBSE से तो सीजीपीए यहाँ पर आपका कितना बना वो अपनी मार्कशीट में देखकर भर दीजिएगा। अब बात आती है do you want to make your personal information available for accessing job opportunities in the term of, अगर आप फ्यूचर में अगर कोई जॉब अपॉर्चुनिटीज के लिए अपनी पर्सनल डिटेल को शेयर करना चाहते हैं, एसएससी के साथ साझा करना चाहते हैं तो येस करेंगे, नहीं साझा करना चाहते हैं तो यहाँ पर सिंपली नो कर देंगे। यहाँ पर आपका कम्युनिकेशन और परमानेंट एड्रेस दिखेगा, अगर आपका करेक्ट है यहाँ पर देख सकते हैं। एड्रेस में कोई करेक्शन करना है तो आपको फिर से वहीं एडिट वाले ऑप्शन पर रजिस्ट्रेशन में जाके करेक्शन करना होता है, तभी आप बदल पाएंगे, इसलिए सही से भरिएगा। एड्रेस आपका सही है तो आइए नीचे स्क्रॉल करते हैं। अब आपको यहाँ पर न्यूली अपना फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करना होता है। अपलोड ऑफ फोटोग्राफ विदाउट स्पेक, मतलब बिना चश्मा लगाया हुआ फोटो आप क्लिक करवाइए अपना जो भी है पासपोर्ट का, वो यहाँ पर अपलोड करना होगा। यहाँ पर उस फोटो का साइज जो है 20 के बी से 50 के बी के बीच होना चाहिए, उससे ज़्यादा ना हो, और सिग्नेचर का साइज 10 के बी से 20 के बी के बीच होना चाहिए।
और फोटो सिग्नेचर का जो फॉर्मेट रहेगा जेपीईजी या जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। चूज फाइल पर क्लिक करके बारी बारी से फोटो सिग्नेचर अपलोड कर लीजिएगा। उसके बाद अब बात आती है, यहाँ पर लिख कर है whether the photograph has been taken on or after 24 August 2023। और आपका जो फोटोग्राफ है वो 24 अगस्त 2023 का या उसके बाद का होना चाहिए, उससे पहले का नहीं होना चाहिए, ठीक है। I mean पुराना नहीं होना चाहिए, रिसेंटली यानी लेटेस्ट का ही होना चाहिए। अगर है तो यहाँ पर येस करें, ऑब्वियसली होगा। अगर आप नो करते हो तो यहाँ पर देखिए आ जाती है the photograph uploaded in the application form should be taken on or after the stipulate date. जो डेट दी गई है उसी डेट का या उसके बाद का ही होना चाहिए, नहीं रिसेंटली फोटोग्राफ होना चाहिए। तो सिंपली यहाँ पर येस करिएगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हैं, टर्म्स कंडीशन को आपको एग्री करना होगा और यहाँ पर कैप्चा भरना होगा। उसके बाद प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद इस तरह से आपका फॉर्म प्रीव्यू ओपन हो जाएगा। इसे नीचे स्क्रॉल करके कंप्लीट फॉर्म चेक कर लीजिएगा कि आपका पूरा फॉर्म सही है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे दो ऑप्शन मिलेंगे, एडिट मॉडिफाई या सबमिट। अगर सब कुछ सही है तो आपको सबमिट पर क्लिक करना है, अगर कोई करेक्शन करना है तो एडिट मॉडिफाई पर क्लिक करके करेक्शन कर सकते हैं। सबमिट करने के बाद करेक्शन नहीं कर पाएंगे। चलिए अगर सही है तो सबमिट पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर पॉपअप आएगा you can not edit after final submission, so check all details carefully. मतलब सबमिट करने के बाद कोई डिटेल्स आप एडिट नहीं कर पाएंगे, तो पहले से ही चेक कर लीजिएगा, अगर सही है तो चलिए ओके पर क्लिक करते हैं। इस तरह से नेक्स्ट पेज पर आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म is received, मतलब आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो चुका है। Why do you want to proceed for payments. अब आपको नेक्स्ट स्टेप में पेमेंट करना होता है। यहाँ से पेमेंट फेल्ड भी हो जाता है तो आपको प्रॉब्लम नहीं है, परेशानी की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पेमेंट का भी ऑप्शन आ रहा है, तो आप बाद में भी पेमेंट कर सकते हैं। उससे पहले यहाँ पर देखिए प्रिंट वाला ऑप्शन आ रहा है, इसे प्रिंट पर क्लिक करके प्रिंट भी कर सकते हैं। ये जो आपकी पीडीएफ डाउनलोड होगी फॉर्म की वो विदाउट पेमेंट डाउनलोड होगी। अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंट भी कर लीजिए। आप आगे पेमेंट करना चाहते हैं तो येस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखेंगे पेमेंट स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट मोड है ओनली, इस पर क्लिक करेंगे और देखेंगे हंड्रेड रुपी का पेमेंट आपको करना होगा। सबमिट पर क्लिक करेंगे। पेमेंट करते समय जो पेज रिडायरेक्ट होता है उसको आपको वेट करना है। आप पेमेंट करते समय ध्यान रखेंगे आपको कोई बैक या रिफ्रेश बटन नहीं दबाना, नहीं तो पेमेंट फेल हो जाएगा। यहाँ पर एसबीआई का गेटवे दिया गया है, आप इन तरीके से पेमेंट कर सकते हैं। एटीएम कार्ड और क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी क्रेडिट कार्ड जब करेंगे पेमेंट तो one point seven seven rupees का चार्ज लगेगा। Net banking, other net banking या स्टेट बैंक डेबिट कार्ड और यूपीआई के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास किसी दूसरे बैंक का डेबिट कार्ड है यानी एटीएम कार्ड है तो यहाँ पर अदर बैंक डेबिट कार्ड पर क्लिक करेंगे। ये पेमेंट आपको पाँच मिनट के अंदर कंप्लीट करना होता है। यहाँ पर टाइम भी चल रही है, देख सकते हैं। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ कंफर्म पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ फिर से कंफर्म पर क्लिक करना है।
अगर आप यहाँ पर कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर कार्ड का नंबर भरेंगे, एक्सपायरी डेट भरेंगे, कार्ड होल्डर का नेम जो कार्ड पर जिसका नाम पड़ा है वो भरेंगे, सीवीवी कार्ड के पीछे तीन अंकों का एक कोड होता है वो सीवीवी कोड होता है, यहाँ पर देखिए हिंट में भी बता रहे हैं, और ये कैप्चा कोड भरकर पे पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आपके कार्ड से लिंक यानी बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ भरें और सबमिट पर क्लिक करें। अगर ओटीपी नहीं मिला तो रिसेंट ओटीपी पर क्लिक करके दोबारा ओटीपी पा सकते हैं। इस तरह से जैसा कि स्क्रीन पर आपने देखा होगा पेज फिर से रिडायरेक्ट हुआ, आपको वेट करना है, रिफ्रेश या बैक बटन नहीं दबाना है, आपका पेमेंट डन हो जाएगा यानी सक्सेस हो जाएगा। अब इस तरह से पेज आ जाने के बाद आपको यहाँ गो टू डैशबोर्ड पर क्लिक करना है। जैसा कि आप पेमेंट कर चुके हैं तो यहाँ पर देखेंगे डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं आपकी जो पेमेंट की ई रिसिप्ट है आपके सामने आ जाएगी। नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर देख भी सकते हैं आपका जो ट्रांजेक्शन है सक्सेसफुल हो गया है, ट्रांजेक्शन स्टेटस सक्सेस लिख कर आ रहा है। आप अपनी रिसिप्ट को प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंट पर क्लिक करके प्रिंट भी कर सकते हैं। और अगर पेमेंट कट हो गया, अपडेट नहीं हुआ है तो यहाँ पर लिख कर आ रहा है आपको 48 आवर्स का वेट करना है, उसके बाद चेक करना है, आपका पेमेंट सक्सेस हो जाएगा। अब आपको फिर से इस स्क्रीन पर आ जाना है। अब आप अपना फाइनली अपना फॉर्म का जो प्रिंट है लेना चाहते हैं तो यहाँ प्रिंट पर क्लिक करेंगे। इस तरह से प्रिंट पर क्लिक करते ही आपका जो फॉर्म है कंप्लीट फॉर्म वो आपके पीडीएफ फॉर्मेट में ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा। इसे आप फ्यूचर रेफरेंस के लिए सेव कर कर रख लीजिएगा। उसके बाद अगर आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का स्टेटस देखना चाहते हैं तो यहाँ एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है कंप्लीट हो चुका है, फोटो सिग्नेचर भी अपलोड हो चुकी है, अप्लाई फॉर्म भी कंप्लीट हो गया है, पेमेंट स्टेटस भी कंप्लीट हो गया है और एप्लीकेशन स्टेटस जो है एप्लीकेशन रिसीव्ड हो चुका है एसएससी को। इस तरह से SSC GD में फॉर्म आप सफलतापूर्वक भर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट करके हमसे पूछ लीजिएगा।